Hello friends, welcome again to our third lecture of General Biology uh, by Simplify Civils. यहाँ पर हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है डिजीज़ेस जो स्प्रेड होती हैं Vectors की वजह से। अब Vectors मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो डिजीज़ स्प्रेड करने का काम करते हैं, मतलब इनके पास वो ऑर्गेनिज्म होता है जो एक जगह से दूसरी जगह इस ऑर्गेनिज्म को ये ट्रांसमिट कर देते हैं। तो जैसे मॉस्किटो मैंने आपको पढ़ाया था पिछले लेक्चर्स में, तो आप देख सकते हैं सबसे पहले डिजीज़ है लिम्फेटिक फिलेरियासिस। फिलेरियासिस बेसिकली होती है फिलेरियल वॉर्म से या फिलेरियल पैरासाइट से। उसका नाम है वुचरेरिया, ये इसका नाम है, नाम नहीं भी याद रहेगा चलेगा। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये याद रखने की है कि एलिफेंटियासिस इसका कॉमन नेम है, हिंदी में इसको बोलते हैं हाथी पाँव। हाथी पाँव का एग्जैक्टली मतलब यही है कि पैर जो है हाथी जैसा हो जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर किस तरह से हाथी की तरह आदमी का स्वेल कर गया है पैर, ठीक है। तो हमारे ना बॉडी में लिम्फ नोड्स होती हैं, जैसे ब्लड हमारी बॉडी में एक फ्लूइड होता है, ऐसी हमारी बॉडी में एक फ्लूइड होता है लिम्फ, ठीक है। ये भी ब्लड की तरह मूव करता है और लिम्फ नोड्स होती हैं, उन नोड्स में क्या होता है, ये ऑर्गेनिज्म जाके बैठ जाता है और गांठें क्रिएट कर देता है और बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है इस तरह से। तो ये स्प्रेड करता है मॉस्किटो से, मॉस्किटो क्यूलिक्स या एडीज़ नाम के मॉस्किटो होते हैं, तो मॉस्किटो से करता है, ये पता होना चाहिए, ठीक है। और एक पर्सन से दूसरे पर्सन ये ट्रांसमिट हो जाता है, तो ये कम्युनिकेबल है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए इंडिया के एस्पेक्ट में क्योंकि डब्ल्यू एच ओ का ये मानना है कि जैसे कि मेंटल इलनेस होती है, अगर उसको नंबर वन में रखें लॉन्ग टर्म डिसेबिलिटी में, तो सेकंड नंबर पे हम कह सकते हैं, सेकंड नंबर पे लिम्फेटिक फिलेरियासिस आता है। अब 2015 में गवर्नमेंट ने अपना एक इनिशिएटिव चलाया था, हाथी पांव मुक्त भारत, ठीक है। तो ये ऑर्गेनिज्म है, इस तरह का पैरासाइट होता है और ये लिम्फ नोड्स में जाके क्या करता है, स्वेलिंग करता है। चलो नेक्स्ट, काला अजर। काला अजर का दूसरा नाम है ब्लैक फीवर या फिर डमडम फीवर, लेशमेनियासिस भी बोलते हैं। अब ईएसएस लग गया, इसका मतलब है ऑर्गेनिज्म। तो लेशमेनिया नाम का प्रोटोजोआ है। अब मैंने बोला ना लेशमेनियासिस, तो वो हो गई डिजीज, लेशमेनिया बोला तो वो ऑर्गेनिज्म हो गया। ये ऑर्गेनिज्म है इस तरीके का, आंखों से नहीं दिखेगा ऑब्वियसली, माइक्रोस्कोपिक है। तो यहाँ पर Vector कौन है? Vector है ये सैंड फ्लाई। ये क्या हो गया हमारा Vector. तो ये डिजीज क्या करेगा, एक जगह से दूसरी जगह स्प्रेड करेगा। इसके साथ इशू ये है कि ये बिगेस्ट पैरासिटिक किलर है, किसके बाद? मलेरिया के बाद, वर्ल्ड में। और इंडिया में ना हाफ से ज़्यादा केसेस इसके देखे जाते हैं। तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया के लिए। ये दो तीन नाम है, आपसे पूछ सकता है कि Vector से कौन कौन सी डिजीज़ होती हैं, तो उसमें बस एक नाम आपको पता होना चाहिए, काला अजर या उसको ब्लैक फीवर भी कहते हैं या लेशमेनियासिस भी कहते हैं। बस काफ़ी है इतना, इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट तो ये वाला पार्ट है मलेरिया। इंडिया आपको पता है मलेरिया की प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहा है और आसपास की कुछ कंट्रीज़ हैं हमारे जो कहती हैं कि हम तो मलेरिया फ्री हो गए और इंडिया मलेरिया फ्री हो नहीं पा रहा है। तो मलेरिया होता किसकी वजह से है? अगेन प्रोटोजोआ पैरासिटिक है, पैरासाइट है, प्लाज्मोडियम नाम का। अलग अलग तरीके के प्लाज्मोडियम के स्पीसीज़ हैं, सारे आपको याद नहीं करने। प्लाज्मोडियम वाइवैक्स होता है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम होता है, तो वो आपको नहीं भी याद होंगे चलेंगे, लेकिन आपको प्लाज्मोडियम नाम पता होना चाहिए। इस तरीके का एक ऑर्गेनिज्म होता है, पैरासाइट है, और ये ना मॉस्किटो के सलाइवरी ग्लैंड में होता है। सलाइवरी ग्लैंड मतलब मॉस्किटो आएगा, आपको आके बाइट करेगा और उसके सलाइवा में क्या होगा, ये प्लाज्मोडियम होगा। तो जब वो आपको बाइट करेगा तो आपके ब्लड में आ जाएगा ये प्लाज्मोडियम, ठीक है। तो अगेन स्प्रेड जो करने वाला Vector है वो है एनोफिलिस मॉस्किटो। एनोफिलिस मॉस्किटो में भी female Anopheles mosquito. Female Anopheles mosquito होने का रीज़न है एक्चुअली जो एग्स होते हैं, फीमेल को जो एग्स होते हैं, जैसे मॉस्किटो है उसके जो एग्स हैं, तो उसको एग्स को अपने को आयरन देना होता है उनको, और आयरन जो है ना वो Human blood से मिलता है, तो इसलिए वो डिपेंड करते हैं Human blood डाइट पर बेसिकली। इसलिए हम कह सकते हैं कि एनोफिलिस मॉस्किटो ही है जो ये Disease स्प्रेड कर रही है, फीमेल है ना, मेल नहीं है, क्योंकि मेल तो प्लांट सैप पे अपना सर्वाइव करते हैं, फूड लेते हैं। वर्ल्ड मलेरिया मलेरिया डे आपको पता ही है कि ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल का है, और इसका थीम था reaching the zero malaria target. ये एक थीम था। आ, ये आप मेंस के आंसर में कहीं अगर कोट कर पाएँ तो बहुत अच्छा रहेगा, है ना, ठीक है। और ये मलेरिया आपको पता है ये लीडिंग कॉज है डेथ के लिए, हमारी कंट्री में बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो इंडिया ने करा क्या है, इंडिया ने 2015 में बोला कि हम प्लेज करते हैं कि हम इस Disease को एलिमिनेट कर देंगे अपनी कंट्री से 2030 तक, 2030 तक। उसके लिए इंडिया ने एक फाइव ईयर प्लान भी लॉन्च किया, national strategic plan for malaria elimination. और हमने ना अपना फोकस शिफ्ट किया है, कहाँ से, मलेरिया को कंट्रोल नहीं करना है, अब उसको एलिमिनेट करना है पूरी तरीके से, ठीक है। उसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, जैसे कि हमने ना अपनी कंट्री को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया स्टेट्स को। तो तीन कैटेगरीज में पहली वो थी जो लो, जिनमें जहाँ पर केसेस लो हैं या जहाँ केसेस मॉडरेट हैं, और तीसरी वो जहाँ केसेस बहुत ज़्यादा हैं, कैटेगरी थ्री। तो हमने कहा भाई 2022 तक, 2022 तक हम लो और मॉडरेट कैटेगरी वाले जो स्टेट्स हैं वहाँ से मलेरिया को एलिमिनेट करेंगे, और हम 2027 तक कैटेगरी थ्री जहाँ पर केसेस बहुत ज़्यादा हैं वहाँ से एलिमिनेट करेंगे मलेरिया को। और फिर फाइनली तीन साल बाद डब्ल्यू एच ओ में बोलेगा कि हाँ जी आपकी कंट्री से मलेरिया ख़त्म हो चुका है और आप मलेरिया फ्री हो चुके हो। तो इस तरह से हमने ट्वेंटी थर्टी का टारगेट बनाया। तो इतनी डिटेल में आपको मेंस में कभी लिखने का मौका मिले तो बात अलग है, लेकिन आपको बस पता होना चाहिए कि ये स्ट्रेटेजिक प्लान है क्या। क्योंकि क्या है कि आप 22 तक की बात कर रहे हो, आप 21, 22 में आप एग्जाम देते हो और एक परसेंट वहाँ पर Disease पर कोई क्वेश्चन आता है और आपको कुछ फैक्ट्स लिखने हैं, तो आप ये फैक्ट्स वहाँ पर कोट कर सकते हैं, ठीक है। अब प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या हो सकता है कि वो एक क्वेश्चन बना सकता है एनोफिलिस मॉस्किटो और एडीज मॉस्किटो, इनमें डिफरेंस क्या है। सुनने में लगेगा कि ये, ये क्या क्वेश्चन है, लेकिन एक्चुअली में 2020 में एलिफेंट पर एक क्वेश्चन बना चुका है ऑलरेडी UPSC. और एलिफेंट्स का बहुत इशू चल रहा था 2020 में। एक एलिफेंट को केरला में बताया था कि उसको डेथ भी हो गई थी, उसको कुछ बॉम्ब वगैरह खिला दिया था। या कुछ एलिफेंट्स हमारे ओकावांगो डेल्टा में भी बहुत सारे एलिफेंट्स मरे थे जिनका रीज़न नहीं पता लग पाया था बाद तक। तो इस तरह की ना प्रॉब्लम क्या है कि जब चीज़ें आती हैं तो हमें लगता है बहुत ही अनप्रडिक्टेबल सा क्वेश्चन है। तो इसलिए मैंने एक स्लाइड बनाई है एनोफिलिस एडीज मॉस्किटो की डिफरेंस की। कहीं गलती से आपको कंफ्यूज करे तो आपको प्रॉब्लम ना हो। मलेरिया तो आपको पता ही है कि एनोफिलिस मॉस्किटो मलेरिया है, ठीक है, वो कॉज करता है। एडीज मॉस्किटो जैसे मैंने अभी बताया था लिम्फेटिक फिलेरियासिस, उसके अलावा डेंगू, चिकनगुनिया, येलो फीवर, ये सब डिजीज़ भी कॉज कर सकता है। तो आपको ये एक बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए। दूसरा, दोनों ही फीमेल्स हैं, डिजीज़ कॉज करने वाली दोनों ही फीमेल्स हैं। मलेरिया का मच्छर रात को काटता है और डेंगू का मच्छर या चिकनगुनिया का मच्छर एडीज मॉस्किटो दिन में काटता है। ये एक डिफरेंस हो गया बेसिक। रूरल एरियाज़ में मलेरिया ज़्यादा देखा जाता है, जबकि आप देखेंगे कि डेंगू की चिकनगुनिया का इशू जो है दिल्ली रीजन में बहुत ही ज़्यादा है। दिल्ली में तो हमेशा हर साल अलर्ट जारी होता है इसके लिए, तो अर्बन एरियाज़ में होता है। तो इस तरह का एक आप डिफरेंस ये बना सकते हैं। बाकी क्या है कि ये जो आपका स्लोगन्स आते हैं या अवेयरनेस कैंपेन्स आती हैं कि पानी को जमा मत होने दें कूलर में, टायर्स में, तो वो आप पत, आपको पता चलेगा कि शैलो वाटर में ही इनके जो एग्स होते हैं ये ब्रीड करते हैं। शैलो वाटर मतलब ज़्यादा डेप्थ नहीं होगा पानी का, टायर में कूलर में जो थोड़ा बहुत पानी रह जाता है उसके ऊपर एग्स होते हैं। जबकि यहाँ जो एनोफिलिस मॉस्किटो है उसके जो एग्स वगैरह फ्लरिश करते हैं, ब्रीड करते हैं, वो वाटर बॉडीज़ पे करते हैं, मतलब पॉन्ड्स पर, लेक्स पर। अब पॉन्ड्स और लेक्स तो आपको विलेज एरिया या रूरल एरिया में मिलेंगे ना, दिल्ली में तो पॉन्ड्स और लेक्स नहीं है ऐसे। तो ये एक डिफरेंस है जो आपको बताएगा कि आपको क्वेश्चन कभी आए तो कन्फ्यूजन में डालेगा अगर UPSC तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। इतना काफ़ी है, इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। अभी रिसेंटली न्यूज़ में बहुत चल रहा है Black fungus, है ना। तो फंगल इन्फेक्शन से होने वाली एक डिजीज़ है म्यूकर माइकोसिस, ये भी हमें पता होना चाहिए। इसको Black fungus या जाइगोमाइकोसिस भी कहते हैं। और एक ग्रुप है फंगस का, मोल्ड का। मोल्ड मतलब जब आएगा ना तो मोल्ड मतलब फंगस है, तो कंफ्यूज मत होना एग्जाम में मोल्ड दे दे तो, ठीक है। मोल्ड फंगस है बेसिकली, और उस फंगस का जो ग्रुप है उस ग्रुप का नाम है म्यूकर माइसिटिस। म्यूकर माइसिटिस, तो म्यूकर करके वर्ड आता है, ब्लैक म्यूकर, Black fungus, इस तरह से, तो आपको पता होना चाहिए ये फंगस की बात हो रही है, फंगल इन्फेक्शन की बात हो रही है। स्किन पे रैशेस कर सकता है, इंटेस्टाइन में इश्यूज कर देता है, या आपके ब्रेन में प्रॉब्लम कर रहा है, ठीक है ना, तो लंग्स में कर रहा है, ब्रेन में कर रहा है, ये आपको पता होगा, आप न्यूज़ में देख रहे होंगे। तो ट्रांसमिशन कैसे हो रहा है? ट्रांसमिशन इनहेल करने से हो रहा है। ये स्पोर्स हैं फंगस के और ये एयर में है, और हम क्या कर रहे हैं, इसको इनहेल कर रहे हैं, तो हमारे लंग्स पे चला जाएगा। इस तरह से ये ट्रांसमिट हो रहा है एनवायरनमेंट से, ठीक है।
खाने में भी हो सकता है, लेकिन जनरली ये एयर में स्पोर्स होते हैं और ये हवा में होते हैं, और जो भी कंटेमिनेटेड एयर है उसको हम इनहेल करेंगे तो हमारी बॉडी में ये फंगस जा सकता है। तो म्यूकर माइकोसिस की सबसे अच्छी बात यह है, सबसे अच्छी खास बात जो इस पर क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं कि ये स्प्रेड नहीं हो रहा है लोगों से एक दूसरे को, या लोगों से एनिमल्स को, या एनिमल्स से लोगों को। ये आपको बात पता होनी चाहिए। जैसे कि कोविड आपको एयर से स्प्रेड कर रहा है एक आदमी से दूसरे आदमी को, लेकिन ये Black fungus जो है म्यूकर माइकोसिस, ये स्प्रेड नहीं कर रहा है एक से दूसरे आदमी को, ठीक है। ये एक पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। दूसरा, इसके सिम्टम्स अगर देखो तो आपका एक साइड, अ, फेस स्वेल कर जाता है, हेडेक हो जाता है, नेज़ल कंजेशंस हैं, नोज़ के आसपास ब्लैक लेजन्स हैं, फीवर, एब्डोमिनल पेन, यहाँ पर रेडनेस है आइज़ के अराउंड, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके बेसिक सिम्टम्स हैं, ये आप न्यूज़ में ऑलरेडी देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर स्लाइड में लगा दिया है। ट्रीटमेंट इसका ऑब्वियसली मेडिसिन चलेगी, एंटी फंगल मेडिसिन आपको दी जाएगी, लेकिन आपकी कोई भी वैक्सीन इसके अगेंस्ट नहीं है। तो क्वेश्चन ये आता है कि ये कोविड पेशेंट्स को ही क्यों हो रहा है, मतलब ऐसा क्यों है कि कोविड पेशेंट्स को इतना ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है ये? क्या है कि कोविड पेशेंट कोई भी है ना, उसकी इम्यूनिटी वीक है, तो हम ये नहीं कह रहे कि जो कोविड पेशेंट है उसी को होगा। जिसकी भी इम्यूनिटी वीक है, जिसकी इम्यून सिस्टम अभी वीक चल रहा है, अगर वो स्पोर्स को ब्रीद कर ले तो उसकी बॉडी में, लंग्स में इन्फेक्शन हो जाएगा। तो इसमें कोविड से रिलेटेड अभी ये सिचुएशन, अ, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा आ रही है, इसलिए हमें लगेगा कि सिर्फ कोविड वालों को हो रहा है। किसी का ऑर्गन ट्रांसप्लांट भी होता है और लगता है कि उसकी बॉडी वीक है, इम्यूनिटी वीक है, इम्यूनोसप्रेसेंट्स उसको दिए गए हैं, तो उसको भी ये कंडीशन डेवलप हो सकती है। जनरली नॉर्मल लोगों को नहीं होती क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम ठीक होता है। अब ये जो ग्रुप है म्यूकरमाइसिटीज़, इसके बारे में देख लेते हैं। तो ये ग्रुप बेसिकली एनवायरनमेंट में फंजाई का ग्रुप है, एनवायरनमेंट में है ये इस तरह से प्रेजेंट है और हम जब सांस ले रहे हैं तो हमारी बॉडी में जा रहा है। इसके जो बेसिक कॉमन स्पीसीज़ हैं वो है राइजोपस और दूसरा है म्यूकर। तो ये म्यूकर वाली जो स्पीसीज़ है ये Black fungus कॉज कर रही है। इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है। तो ये क्या होता है कि इस तरीके का ना एक स्पोरेंजियम होता है, उसके अंदर बहुत सारे स्पोर्स होते हैं, ये आपको ब्लैक ब्लैक कलर के दिख रहे हैं, और फिर ये ना ये बर्स्ट कर जाता है, और जब ये बर्स्ट करता है तो ये स्पोर्स होते हैं, ये हवा में आ जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत जूम करके इमेज ली गई है। ऑब्वियस सी बात है कि ये हमें अपनी आंखों से नहीं दिखेगा, ठीक है, लेकिन आप ये देख लीजिए कि इस तरीके से ये ब्लैक कलर के स्पोर्स हम जब माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो इसलिए हमने इसका नाम Black fungus रखा है। चलो, एनिमल की डिजीज़ हैं कुछ, दो डिजीज़ न्यूज़ में जो बहुत रही, दो 2019 और 20 में मैं आपको बता देता हूँ। पहली थी फुट एंड माउथ डिजीज़, ठीक है। फुट एंड माउथ डिजीज़ जो है ये वायरस से फैलती है और किन में हो रही है? हूफ्ड एनिमल्स में हो रही है। अब हूफ्ड एनिमल्स वो होते हैं जिनके आपने लेग्स इस तरह से देखे होंगे, इस तरीके के हूफ्स होते हैं लेग्स में, ठीक है, ये दिख रहे हैं, ठीक है, ये तो कैटल है, बफेलो है, कैमल, शीप, पिग्स, ये सब हूफ्ड एनिमल्स हैं, इनके हूफ्स होते हैं जब ये चलते हैं तो हूफ्स पे चलते हैं अपने।
ये जो डिजीज़ है फुट एंड माउथ डिजीज़, ये जूनोटिक नहीं है। जूनोटिक नहीं है इसका मतलब ये है कि ये ट्रांसमिट नहीं हो रही है एनिमल से ह्यूमंस को, ह्यूमंस को नहीं हो रही है, जूनोटिक नहीं है। जूनोटिक का मतलब होता है ट्रांसमिट होना, ये नहीं है। ये आपको इतना सा बेसिक डिफरेंस याद रखना है, क्योंकि दूसरी जो डिजीज़ है ब्रुसेलोसिस, ये जूनोटिक है, ये ट्रांसमिट हो रही है एनिमल से ह्यूमंस को। इसको माल्टा फीवर या मेडिटेरेनियन फीवर नाम से ही बोलते हैं, और ये बैक्टीरियल है। तो आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखेंगे कि बी फॉर ब्रुसेलोसिस और बी फॉर बैक्टीरिया, ठीक है। यहाँ पर आपको मैंने बता दिया था कि फुट एंड माउथ डिजीज़ कैसी है, वायरस से है। अब UPSC आपको कंफ्यूज करने के लिए ना, ना वायरस और बैक्टीरिया चेंज कर देगा और फिर आपके लिए वो क्वेश्चन टफ हो जाएगा। तो ये थोड़ा क्लैरिटी यहाँ पर चाहिए। कैटल, शीप, गोट सभी को अफेक्ट कर रही है और रॉ मिल्क या रॉ मीट खाने से ये हो सकती है। न्यूज़ में क्यों थी? क्योंकि इंडिया ने ना world's largest ever vaccination programme शुरू किया इन दोनों डिजीज़ के लिए 2019 में, दिसंबर में अराउंड। और ये पाँच साल का प्रोग्राम है, ठीक है, आप देख सकते हैं ये पाँच साल का प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में यूनिक आईडी भी दी जाएगी, पशु आधार नंबर दिया जाएगा इतने मिलियन एनिमल्स को। तो आपका एग्रीकल्चर से रिलेटेड, हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड, लाइफ स्टॉक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो वहाँ पर आप कहीं ना कहीं गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स में इस एग्जाम्पल को कोट कर सकते हैं कि गवर्नमेंट क्या काम कर रही है कैटल के लिए, या लेट्स से डेयरी इंडस्ट्री या मिल्क इंडस्ट्री वगैरह का क्वेश्चन आ गया तो वहाँ भी आप इसको यूज़ करते हैं कि मिल्क के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, वैक्सीनेशन प्रोग्राम और कैंपेन शुरू कर रही है। सो ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल रहेगा उस पॉइंट ऑफ टाइम पर। नेक्स्ट है Bird diseases. Bird disease में आप देखें एवियन बॉटुलिज्म, ये एक कंडीशन हुई, हुआ ये था, न्यूज़ ये थी 2019 नवंबर में कि 20,000 बर्ड्स मर गई। कहाँ पर? सांभर लेक में, राजस्थान। अब राजस्थान ये है, राजस्थान में यहाँ पर बीच में सांभर लेक है, तो ये सॉल्ट लेक है जयपुर के आसपास, तो ये आपको पता होना चाहिए पहली बात तो इसकी लोकेशन। और ये इस तरह से हिंदू में आर्टिकल भी आया है कि डेथ हो गई सांभर लेक में करीबन 20,000 बर्ड्स की। अब हुआ क्या कि ये पता ही नहीं चल पा रहा ये बर्ड्स मर क्यों रही हैं। फिर जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो देखा गया कि बर्ड्स जो है नर्वस सिस्टम उनका पैरालिसिस हो गया था और वो उसकी वजह से उनकी डेथ हुई। और जिस बैक्टीरिया की वजह से डेथ हुई उस बैक्टीरिया का नाम था क्लोस्ट्रीडियम बॉटुलिनम। ये बैक्टीरिया ना एनारोबिक है। एनारोबिक मैंने आपको पिछली क्लास में बताया है, जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में भी जिंदा रह सकते हैं, ठीक है ना। और ये टॉक्सिन सिक्रीट करते हैं, हीट रेजिस्टेंट भी होते हैं। आप सोच सकते होंगे कि राज-, राजस्थान सांभर लेक में कितना टेम्परेचर होगा, फिर भी ये बैक्टीरिया जिंदा था और सॉइल में और वाटर में इस तरह से ये बैक्टीरिया था और इसने टॉक्सिन रिलीज़ किया और वो जब पानी पीने बर्ड्स आई तो वो मरती चली गई। तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ थी, इसका आप ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन अगर आएगा तो। डिजीज़ वाला टॉपिक खत्म होता है हमारा, हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं Vitamins. Vitamins होते क्या हैं? पहली बात तो विटामिन प्रोटीन नहीं है, they are non protein substance and they are organic. Organic means made up of carbon. हमारी बॉडी में रिक्वायर्ड है किसके लिए? ज़रूरी मेटाबॉलिक फंक्शंस के लिए। मेटाबॉलिक फंक्शंस जो भी मेडिकल, बायोकेमिकल रिएक्शंस हमारी बॉडी में हो रही हैं, खाना डाइजेस्ट हो रहा है, एनर्जी बन रही है, जो कुछ भी हो रहा है, एंजाइम्स फंक्शन कर रहे हैं, वो सब के लिए Vitamins का रोल है।
और हमारी बॉडी जनरली इनको सिंथेसाइज नहीं कर पाती है सफिशिएंट क्वांटिटी में, तो हमें खाने के साथ या एडिशनली सप्लीमेंट की फॉर्म में इन्हें लेना पड़ता है। Vitamins पे UPSC ऑलरेडी पिछले साल या पहले एक क्वेश्चन पूछ चुका है, मैं अभी दिखाऊंगा आपको क्वेश्चन क्या था। तो Vitamins दो तरीके के हैं, वाटर सॉल्युबल और फैट सॉल्युबल। फैट तो आपको पता होगा ना, जो भी हमारे लिपिड्स वगैरह होते हैं, फैट्स होते हैं, ऑयल्स होते हैं, या तो उनमें सॉल्युबल है या फिर पानी में सॉल्युबल है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स जनरली लोग लेते हैं पेट के लिए, है ना। विटामिन सी जो लोग लेते हैं, अभी आजकल तो विटामिन सी बहुत दिया जाता है, इम्यूनिटी के लिए दिया जा रहा है। जो भी कोविड पेशेंट है उसको विटामिन सी और जिंक की टैबलेट्स अलग से दी जा रही हैं, ठीक है। तो आपकी बॉडी में ज़्यादा हो भी जाएगा विटामिन बी, विटामिन सी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वाटर सॉल्युबल है, वॉशरूम के थ्रू वो पास आउट हो जाएगा आपकी बॉडी में। फैट सॉल्युबल में जो नाम है वो आपको याद रखने हैं, ए डी ई के। अब ये न याद करने पड़ेंगे, इसका कोई वो कॉमन सेंस नहीं है कि ए के बाद डी क्यों है, ई क्यों है, के क्यों है। ये आपको ऐसे ही है, ये ऐसे ही याद करने पड़ेंगे। ए डी ई के दो तीन बार बोलोगे याद हो जाएगा। ये टेबल बनाई है मैंने एक, इस टेबल में ना मैंने डेफिशिएंसी डिजीज़ बताई है आपको। ये डिजीज़ आपको याद होनी चाहिए, इसकी डिटेलिंग आपको नहीं भी याद हो तो चलेगा। तो इस तरह से विटामिन बी बहुत सारे होते हैं, B one, B two, B three, B seven, B nine, B twelve. तो आपको सारे नाम याद हो तो अच्छी बात है, वैसे तो जनरली मेडिकल स्टूडेंट्स को तो याद होते ही हैं। बाकी आपको बेसिक बेसिक नाम पता होने चाहिए, थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। जैसे विटामिन बी वन, इसको थायमीन बोलते हैं, ठीक है। और इससे डिजीज़ जो होती है वो बेरी बेरी डिजीज़ होती है। तो बी से बी वन और बी से बेरी बेरी, थोड़ा ईजी है याद करना, ठीक है। और मैंने कुछ डिजीज़ में ना क्या करा, अंडरलाइन कर दिया है। जिन डिजीज़ को मैंने अंडरलाइन किया है ये तो आपको गलत करना ही नहीं है, ये तो आपको बाय हार्ट याद होना चाहिए, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन ऑलरेडी UPSC पूछ चुका है। बी सिक्स अगर मैं बताऊं, पायरिडॉक्सिन जैसे है तो अनीमिया कॉज करता है, हाँ ठीक है ना। और ये फॉलिक एसिड जो बी नाइन होता है ये भी अनीमिया कंडीशन कॉज करता है। अनीमिया में क्या होता है कि जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं हमारी बॉडी में, जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं ये क्या हो जाती हैं, कम हो जाती हैं। कम हो जाती हैं तो हमारी बॉडी में जो हीमोग्लोबिन है वो भी कम हो जाएगा। हीमोग्लोबिन अगर कम हो जाएगा तो फिर ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट भी कम हो जाएगा, ठीक है। Scurvy, ascorbic acid vitamin C की कमी से क्या होता है, स्कर्वी। स्कर्वी में ब्लीडिंग गम्स हो जाते हैं। और रेटिनॉल, विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होती है। विटामिन ए कहते हैं भाई कैरेट खाओ, है ना, फिश खाओ, तो उसमें क्या होगा, आपको विटामिन ए मिलेगा, आपकी आंखों के लिए अच्छा है। और जैसे ये विटामिन के है, इसकी कमी से ब्लड क्लॉटिंग में प्रॉब्लम आ सकती है। तो विटामिन के जो होता है ये ब्लड क्लॉटिंग में बहुत हेल्प करता है। विटामिन डी हड्डियों के लिए होता है, और हड्डियों के लिए होता है तो अगर ये नहीं मिलता है तो बोन्स हमारी क्या हो जाएंगी, बहुत वीक हो जाएंगी, या हमारी बोन में रिकेट्स हो सकता है। ये बच्चों में जनरली देखा जाता है, रिकेट्स की कंडीशन, बोन्स बेंड हो जाती हैं। तो ये मैंने कुछ फोटोग्राफ्स लगा दिए हैं, जैसे विटामिन डी की कमी से बोन्स में प्रॉब्लम हो रही है तो आप देखेंगे बेंड हो जाते हैं नीज़, नीज़ क्या हो गए, बेंड हो गए, तो इसे हम बोलते हैं रिकेट्स।
Scurvy, vitamin C, C C, यहाँ से आप इस तरह से थोड़ा सा याद करो, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, तो ये गम्स हो जाते हैं, ये ब्लीडिंग आ जाती है यहाँ पर गम्स में, ठीक है। बेरी बेरी में आप देख सकते हैं बी वन बेरी बेरी, इस तरह से हाथों में बच्चों के छाले पड़ जाते हैं। और नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन ए की कमी से, क्योंकि विटामिन ए आंखों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको एटलीस्ट इस तरह के नाम याद होने चाहिए। अब देखो 2014 में UPSC ने क्वेश्चन पूछा था। UPSC ने पूछा कि भाई मैं डिजीज़ दे रहा हूँ तुमको, डेफिशिएंसी डिजीजेज, और विटामिन दे रहा हूँ, जरा बता दो कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो उसने बोला करेक्टली मैच करो। अब मेरे स्टूडेंट को अगर थोड़ा सा भी पता होता ना कि नाइट ब्लाइंडनेस, ब्लाइंडनेस वाली कंडीशन तो विटामिन ए से होती है, तो वो कहता भाई थ्री तो आंसर नहीं है, तो ये आंसर नहीं है, ये आंसर नहीं है, और डी तो बोन्स के लिए था, और डी नहीं होगा तो रिकेट्स हो जाएगा, और विटामिन सी जो था वो गम्स के लिए था, और अगर विटामिन सी नहीं होगा तो गम्स में ब्लीडिंग शुरू हो जाएगी। तो वन और टू तो सही लग रहा है, थ्री गलत लग रहा है, तो आंसर क्या हो गया हमारा ए, ठीक है, ए इज़ द आंसर. तो ये ना अगेन मार्क्स फ्री के थे, लेकिन क्या है कि एग्जामिनेशन प्रेशर में हम थोड़ा सा कंफ्यूज कर जाते हैं और उसके बाद इस आंसर को गलत कराते हैं, जबकि मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन इतना टफ नहीं था कि इसको गलत करा जाए। दोबारा पूछ सकता है इस तरह का क्वेश्चन UPSC, तो आपको ध्यान रखना है। <clears throat> नेक्स्ट इज Human blood. अभी देखो ब्लड से रिलेशन में ना बहुत कुछ न्यूज़ में भी बहुत था। अभी प्लाज्मा कॉन्वलेसेंट थेरेपी मैं आपको पढ़ाऊंगा, और अभी वैसे तो आईसीएमआर ने उसको मना कर दिया है कि अब उस थेरेपी की कोई ज़रूरत नहीं है, वो इतनी सक्सेसफुल नहीं रही, बट स्टिल न्यूज़ में थी और बहुत 2020 में तो बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में थी। तो आपको पता होना चाहिए ब्लड में होता क्या है। हमारे ब्लड के अंदर दो कंपोनेंट है, पहला है प्लाज्मा और दूसरा है सेल्स का, ठीक है, उन्हें हम फॉर्म्ड एलिमेंट्स बोलते हैं। प्लाज्मा जो है ना, ये प्लाज्मा के अंदर सब कुछ है, न्यूट्रिएंट्स हैं, प्रोटीन्स हैं, वेस्ट है, गैसेज है, एक्स वाई जेड जितने भी इलेक्ट्रोलाइट्स हैं हमारी बॉडी में, अमाइनो एसिड्स हैं। प्रोटीन्स जो हैं वो अलग-अलग तरीके के हैं, आपको नाम याद नहीं करने, ये ग्लोबुलिन्स पता होना चाहिए, ये इम्यूनोग्लोबुलिन्स, ये एंटीबॉडीज़ होते हैं, ये मैं आपको भी नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगा। फॉर्म्ड एलिमेंट्स में आपको ल्यूकोसाइट्स दिख रहा होगा, एरिथ्रोसाइट्स दिख रहा होगा। तो एरिथ्रोसाइट्स क्या है, ये आरबीसी हैं, रेड ब्लड सेल्स, और ल्यूकोसाइट्स ये डब्ल्यूबीसी हैं, ठीक है, white blood cells. Platelets again ये क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं, इतना काफ़ी है, याद रखने की ज़रूरत नहीं है इससे ज़्यादा, इतना काफ़ी है। तो ब्लड में आपको पता लग गया कि ब्लड में प्लाज्मा होता है, आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है और प्लेटलेट्स हैं। प्लेटलेट्स क्लॉटिंग के लिए हैं, ठीक है। एरिथ, एरिथ वर्ड जो है ना रेड के लिए, तो एरिथ्रियन सी, ये एंशिएंट हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं हम, रेड सी, ठीक है ना। ब्लड रेड कलर का है, उसका रीज़न हीमोग्लोबिन है, ये आप सबको पता है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करता है और हमारी बॉडी में अराउंड फाइव लीटर ब्लड होता है और पीएच होता है करीबन सेवन पॉइंट टू, ठीक है। पीएच स्केल आपको अगर नहीं पता तो बता देता हूँ। पीएच स्केल हमारे एसिडिटी और बेसिक कैरेक्टर को बताता है कि कोई भी अगर लिक्विड है तो अगर पहली बात तो ये ज़ीरो से फोर्टीन तक होता है स्केल, और सेवन को हम बोलते हैं न्यूट्रल है, और जितना हम सेवन से पीछे जाएँगे, one two three four five six, उतना ही एसिड होता जाएगा, ठीक है। और जितना हम आगे जाएँगे उतना ही क्या होता जाएगा, बेसिक, ठीक है। तो एच सी एल क्या है, एच सी एल आपका जो है एसिड है, एच सी एल क्या है आपका एसिड है, ठीक है। चलो सोप आपका बेसिक है, सोप आपका बेस है। तो सेवन अराउंड हमारा पीएच होता है ब्लड का, अप्रॉक्सीमेटली न्यूट्रल होता है। ब्लड ग्रुप सिस्टम, हमारी बॉडी बॉडी में जो ब्लड ग्रुप है जो हम फॉलो करते हैं वो A B O blood group system follow करते हैं। जैसे कि कुछ लोगों का ए बी, ए बी या ओ ब्लड ग्रुप हो सकता है। तो ये ब्लड ग्रुप सिस्टम आपको थोड़ा बता देता हूँ मैं, ये बहुत ज़रूरी है। एक क्वेश्चन ऑलरेडी UPSC पहले पूछ चुका है, तो थोड़ा सा बता देते हैं इसके बारे में कि ब्लड ग्रुप ए क्यों है और बी ही क्यों है। तो रेड ब्लड सेल्स होती हैं, उनकी सरफेस पे ना कुछ इस तरीके के वो होते हैं, शुगर्स होते हैं, ठीक है। अब साइंटिस्ट ने देखा, जिन्होंने इसको डिस्कवर किया होगा, उन्होंने देखा कि इस तरीके के अगर शुगर मिल रहे हैं तो उसको हम नाम दे देते हैं ए, और अगर इस तरीके के शुगर मिल रहे हैं तो उसको हम नाम दे देते हैं बी। तो क्योंकि ये सरफेस पर है तो इसलिए हमने इसको एंटीजन बोला। तो एंटीजन ए है तो ब्लड ग्रुप ए हो गया, एंटीजन बी है तो ब्लड ग्रुप बी हो गया। अगर दोनों ही एंटीजन मिल रहे हैं, ए भी मिल रहा है और बी भी मिल रहा है, तो ब्लड ग्रुप ए बी हो गया। और मान लो अगर दोनों ही तरीके के एंटीजन नहीं मिल रहे और ब्लड के सरफेस पर, आरबीसी की सरफेस पर कोई शुगर इस तरीके के नहीं है, तो हमने कह दिया वो ब्लड ग्रुप ओ हो गया। तो ठीक है, ये समझ में आ गया ए बी, ए बी या ओ क्यों कह रहे हैं। ये भी देखा गया कि जिसकी बॉडी में एंटीजन ए था, सरफेस पे एंटीजन ए था, उसकी बॉडी में एंटीबॉडीज थे बी के लिए, ये वाले एंटीबॉडीज थे बी के लिए, इसके लिए, ठीक है। तो क्या होता है, एंटीजन कोई भी हो गया फॉरेन सब्सटेंस, एंटीजन कोई भी फॉरेन सब्सटेंस हो गया, एंटीजन इंटरेक्ट करता है एंटीबॉडी से, एंटीजन एंटीबॉडी आपस में इंटरेक्ट करता है, एक दूसरे को मारते हैं। तो अगर तुमने बोला कि भाई मेरे को ब्लड की ज़रूरत थी और मेरे को ब्लड का डोनर मिला और बी वाले का ब्लड ग्रुप मैंने ए को चढ़ा दिया, तो आप देख रहे हो बी के पास तो कौन से एंटीजन है, बी, और एंटीबॉडी कौन सी है, ए ब्लड ग्रुप वाले के पास एंटीबॉडी है बी के लिए, तो ये दोनों आपस में इंटरेक्ट करेंगे और ब्लड क्या हो जाएगा, कोगुलेट कर जाएगा, ब्लड क्या हो जाएगा, क्लम्स बन जाएँगे उसके, ठीक है। तो ये बोला जाता है कि ए ब्लड ग्रुप वाले को फिर ए का ही ब्लड ग्रुप चढ़ाया जाए, बी वाले को बी का चढ़ाया जाए। लेकिन जैसे ए बी है, ए बी वाले पे तो दोनों ही तरीके के एंटीजन है और एंटीबॉडी एक भी नहीं है, तो इसको हमने बोला यूनिवर्सल, इसको हमने बोला यूनिवर्सल रिसिपिएंट। रिसिपिएंट का मतलब हो गया ये ए से भी ब्लड ग्रुप ले सकता है, बी से भी ले सकता है और ओ से भी ले सकता है, ये किसी से भी ले सकता है। अब ओ ब्लड ग्रुप वाले के साथ इशू ये है कि इसके पास दोनों तरीके के एंटीबॉडीज़ हैं, है ना। अगर इसके पास दोनों तरीके के एंटीबॉडीज़ हैं, तुम ए चढ़ाओगे या बी चढ़ाओगे तो दोनों एंटीबॉडीज़ आपस में उनके साथ लड़ जाएँगी। तो इसको हम कभी भी ना ए ना बी ना ए बी तीनों ही तरीके के ब्लड नहीं चढ़ा सकते। ओ वाले को सिर्फ ओ का ही ब्लड ग्रुप चढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल डोनर। ये दे तो सकता है, इसका ब्लड ग्रुप तुम ए बी वाले को दे दो, इसका ओ वाले को बी वाले को दे दो, ओ वाले का ब्लड ग्रुप ए वाले को दे दो, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन ओ वाले को किसी से ले नहीं सकता, ओ वाले को ओ का ही ब्लड ग्रुप चढ़ेगा, ठीक है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पर इसके पास एंटीजन एक भी नहीं है, लेकिन एंटीबॉडी दोनों है। अगर हम इसको थोड़ा सा समअप करें तो हम ये कह सकते हैं ए बी वाला सबसे ब्लड ले सकता है, ओ वाला सबको ब्लड दे सकता है, लेकिन लेगा सिर्फ ओ वाले से ही। ए वाला ब्लड ग्रुप बी से नहीं ले सकता, ओ से तो ले सकता है। इसी तरीके से बी वाला भी ए से ब्लड ग्रुप नहीं ले सकता, ओ से ले सकता है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब आता है आर एच फैक्टर। तो तुमने सुना होगा कि अब ए नेगेटिव होता है, ए पॉजिटिव होता है, वो चीज़ क्या होती है? तो यहाँ पर जो आर एच का मतलब है वो है रेसस फैक्टर। ये ना मंकी का नाम है बेसिकली, मंकी में पहली बार देखा गया था ये रेसस फैक्टर, तो मंकी के नाम से ही हमने ये रेसस वर्ड रखा। तो ये कुछ भी नहीं है, अगेन एंटीजन तो था, ठीक है, ए वाला आरबीसी की सरफेस पर शुगर था, तो हमने उसको बोल दिया ए ब्लड ग्रुप है, ये तो पता ही है, बता दिया। लेकिन इसके साथ साथ एक एंटीजन और मिल गया आर एच का, या तो वह एंटीजन सरफेस पे है या वो नहीं है, जैसे इस केस में नहीं है तो ये आर एच ए नेगेटिव हो गया, इस केस में है ये रहा तो ये पॉजिटिव हो गया। ऐसे ही बी वाला एंटीजन था तो हमने तो पीछे देखा ही था, इसलिए उसका ब्लड ग्रुप का नाम बी था, क्योंकि सरफेस पे शुगर बी वाले थे। अब आर एच एंटीजन है तो बी पॉजिटिव हो गया, आर एच एंटीजन नहीं है तो बी नेगेटिव हो गया, सिंपल है। तो एक तरीके का प्रोटीन है ये, ये भी ब्लड सेल्स आर, आरबीसी की सरफेस पे पाया जाता है, जेनेटिकली इनहेरिट होता है, पेरेंट्स से ये बच्चों में आ सकता है, ठीक है। तो अगर प्रोटीन है तो उसे आर एच पॉजिटिव कह देंगे हम, अगर प्रोटीन नहीं है तो उसे हम आर एच नेगेटिव कह देंगे। तो कुछ भी नहीं है, अगर फादर और मदर दोनों ही आर एच पॉजिटिव हैं तो बेबी हमेशा पॉजिटिव ही होगा। फादर मदर में से कोई एक भी अगर नेगेटिव है, जैसे हम लेट से फादर इस केस में नेगेटिव है, मदर इस केस में पॉजिटिव है आर एच फैक्टर, यहाँ blood group A B O की बात नहीं हो रही, यहाँ सिर्फ हो रही है ए प्लस है या बी प्लस है, ए माइनस है या बी माइनस है, बस मैं प्लस और माइनस की बात कर रहा हूँ, पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो उस केस में पॉजिटिव भी हो सकता है बेबी और नेगेटिव भी हो सकता है। अब मान लो आर एच फैक्टर ना फादर में है ना मदर में है, जब दोनों में ही नहीं है तो बेबी में आएगा कहाँ से, ठीक है, तो वो आर एच नेगेटिव होगा, दैट्स इट. अब ये इस तरीके की टेबल है जहाँ ब्लड ग्रुप टाइप के बारे में मैंने बताया हुआ है कि लेट से कि फादर ए है ब्लड ग्रुप और मदर भी है ए है, तो बेबी ए ब्लड ग्रुप हो सकता है, ओ भी हो सकता है, क्योंकि एंटीजन बॉडी की सरफेस पे क्या है, ए है, बी तो है ही नहीं, तो बेबी कभी भी बी हो ही नहीं सकता। अब जैसे फादर ए है और मदर ओ है तो भी उस केस में हम कह सकते हैं भाई ए ब्लड ग्रुप हो सकता है और ओ ब्लड ग्रुप भी हो सकता है। अब वही देख लो आप बी वाले की कंडीशन में दोनों ही बी हैं जब फादर और मदर, तो आप बोलोगे कि बेबी कैसे हो सकता है यहाँ पर, ए हो ही सकता है, कभी भी नहीं हो सकता। अब फादर अगर ए बी हैं और मदर भी ए बी हैं तो सारी पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं।
सारी पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं एक्सेप्ट ओ। और ओ पॉसिबिलिटी कब आएगी? जब फादर भी ओ है और मदर भी ओ है, तो उस केस में बेबी कभी भी ए या बी तो हो ही नहीं सकता, वो हमेशा ही ओ होगा। ठीक है, अब देखो UPSC ने क्वेश्चन क्या पूछा। UPSC ने कहा एक मैरिड कपल है, ठीक है, मैरिड कपल ने क्या काम किया, उन्होंने एक मेल चाइल्ड अडॉप्ट कर लिया। तो ये फादर हैं, ये मदर हैं, उन्होंने फर्स्ट जो बेबी था उनका अडॉप्टेड था, ठीक है, मेल था, ठीक है। फिर उन्होंने कहा कि दो ट्विंस हुए उनके, तो ट्विंस हो गए, एक सेकंड बेबी हो गया, लेट से थर्ड बेबी हो गया, तो ये ट्विंस हैं। और वो कहता है कि जो कपल है उसमें फादर लेटस से ए बी थे और मदर थी ओ, ठीक है, तो father A B positive, mother O negative. The blood group of the three sons, तीन बच्चे जो हैं उनका ब्लड ग्रुप आ रहा है ए, बी और ओ, ए पॉजिटिव, बी पॉजिटिव और ओ पॉजिटिव। अब वो कह रहा है एडॉप्टेड सन का बताओ क्या होगा, ठीक है, वो पूछ रहा है आपसे एडॉप्टेड सन का बताओ क्या होगा। अब पहली बात तो ना, जिसने उस साल ये क्वेश्चन दिया होगा टेस्ट में, उसको ना ये क्वेश्चन समझने में ही लग गए होंगे तीन मिनट पाँच मिनट तो, और जब तक उसे क्वेश्चन समझ में आया होगा उसे समझ में आ गया होगा कि मैं ये नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि ये क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा। फादर का ए बी है, मदर का ओ है, एडॉप्टेड बच्चा है एक, दो ट्विंस हैं, ये तीन ब्लड ग्रुप दे दिए, इन तीनों में से कौन सा जो है बच्चे का है, ये तो कन्फ्यूजन हो गया। बहुत आसान है, इतना इजी क्वेश्चन है ये, तुम ध्यान से सोचो। फादर ए बी है तो फादर की तरफ से जो एंटीजन आएगा या तो ए आएगा या बी आएगा, और मदर ओ है उसकी तरफ से तो एंटीजन आएगा ही नहीं ना कोई, है ना, क्योंकि सरफेस पे तो कोई भी शुगर है ही नहीं, ना ए ना बी। तो इधर से ए आएगा या बी आएगा। मैंने तुम्हें पिछली स्लाइड में ऑलरेडी बताया हुआ है, ओ तो तभी होगा जब फादर भी ओ हो और मदर भी ओ हो, ठीक है। और अगर फादर या मदर में से कोई भी ए बी हो गया तो तीनों पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं, ठीक है, तीनों पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं। तो आपको इतना इजी क्वेश्चन नहीं मिलेगा जहां वो ये कह रहा है एडॉप्टेड सन का बता दो, तो एडॉप्टेड वाले का ओ होना चाहिए ना, क्योंकि ओ आने के लिए तो दोनों फादर और मदर को ओ होना चाहिए था। That's it, answer is A. Positive negative यहाँ पर सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है, और इस तरीके का जो डी वाला ऑप्शन है ये इसीलिए दिया हुआ है ताकि इतने बड़े क्वेश्चन को पढ़ के आपको लगे कि नहीं आंसर नहीं निकल सकता। And this was a very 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 easy question, less than one minute आप इसको सॉल्व कर सकते थे अगर आपको सिंपल बेसिक सी चीज़ पता होती कि ए बी का मतलब क्या है। एंटीजन होते हैं जो आपकी बॉडी में पेरेंट से इनहेरिट होते हैं, रेड ब्लड सेल्स के ऊपर शुगर्स होते हैं, ठीक है। चलो, this is end of the lecture part 3। Thank you so much. We are trying to help you in general biology, science and technology by Simplify Civils. Thank you.